Friends welcome back to my channel Sam Choudhary vlogs. आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालता रहता हूँ about the student, international students. तो चलिए आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। आज का वीडियो भी रिगार्डिंग इंटरनेशनल स्टूडेंट से उनकी स्टडी से रिलेटेड वीडियो है। आज हम बात करते हैं university assignment GCU London. GCU London में किस तरीके से आपकी स्टडी होती है या एनी अदर यूनिवर्सिटी में अगर आप पढ़ रहे हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में यूके के अंदर, सो वहाँ पे क्या आपको किस टाइप से आपको अपनी स्टडी कंप्लीट करनी होती है। आई होप आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नॉलेज। सो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। सबसे पहले तो असाइनमेंट्स क्या होते हैं। देखिए जो यूके की स्टडी होती है वो बिल्कुल डिफरेंट। इंडिया में ऐसे आपको पहले एक सेमेस्टर में पढ़ाया जाएगा, उसके बाद आपको आपसे आपसे एग्ज़ाम लिए जाएंगे, उसके टॉपिक के रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चंस किए जाएंगे, रिटर्न में आपसे एग्ज़ाम लिया जाएगा। बट यहाँ पे टोटली डिफरेंट है, यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपका जैसे ही सेमेस्टर स्टार्ट होता है, जीसीयू London की मैं मैं बता रहा हूँ, ऑलमोस्ट सभी यूनिवर्सिटीज़ का सिस्टम सेम होता है, कुछ थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है, बट ऑलमोस्ट पूरे ऑल ओवर द यूके में आ, पूरा स्टडी का सिस्टम बिल्कुल सेम होता है। सो, चलिए करते हैं, मैं आज आपको बताता हूँ असाइनमेंट के रिगार्डिंग। सो असाइनमेंट मीन्स आपको एक टास्क दिया जाता है जिसके रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन निकालनी होती है अपने माइंड से या मार्केट में रिसर्च करके, उस हिसाब से मार्केट में रिसर्च करके आपको उसके ऊपर एक ब्रीफली एक्सप्लेन करना पड़ता है उस टॉपिक के रिगार्डिंग। सो वो आपको सबमिट करना होता है असाइनमेंट, इसको हम असाइनमेंट बोलते हैं। एंड आपके कुछ ग्रुप प्रेजेंटेशंस होंगे, कुछ इंडिविजुअल प्रेजेंटेशंस होंगे, कुछ असाइनमेंट आपके इंडिविजुअल असाइनमेंट्स होंगे, कुछ आपके ग्रुप असाइनमेंट्स होंगे। सो, आपको उनके ऊपर रिसर्च करके उनको ब्रीफ में बना के उनकी एक पीडीएफ फाइल या पीपीटी बना के वो अपने प्रोफेसर को सेंड करनी है। इस टाइप से आपकी स्टडीज़ होती हैं। आपको हर जो आपका सेमेस्टर होता है या ट्राइमेस्टर होता है, हर ट्राइमेस्टर में आपको असाइनमेंट सबमिट करने पड़ते हैं। कोर्स वर्क वन का अलग होता है, कोर्स वर्क टू का अलग होता है। इस हिसाब से आपको कोर्स वर्क वन में आपको अलग असाइनमेंट्स मिलेंगे, कोर्स वर्क टू में आपको अलग असाइनमेंट्स मिलेंगे। और जो आपकी प्रेजेंटेशंस होती है, प्रेजेंटेशन से अगर आपकी इंडिविजुअल प्रेजेंटेशन है तो वो आपको इंडिविजुअल में प्रेजेंट करनी होगी कैंपस में क्लास के सामने। और अगर आपकी ग्रुप प्रेजेंटेशन है तो आपको ग्रुप के साथ प्रेजेंट करनी होगी। आपका एक ग्रुप लीडर होगा, वो ग्रुप लीडर प्रेजेंट करेगा, साथ में आपको भी उसको सपोर्ट करना पड़ेगा, हेल्प करना पड़ेगा, आपको भी उसके रिगार्डिंग जो भी आपका टॉपिक है उसके रिगार्डिंग आपको उसमें कुछ ना कुछ बताना पड़ेगा। सो, कहने का मीन्स ये है कि एज अ थ्योरेटिकल कुछ भी नहीं होता, सारा कुछ प्रैक्टिकली आपको करना पड़ता है। ये नहीं है कि बस आप शीट्स भरते रहो और आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे, then after आप पास हो जाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे अगर आप असाइनमेंट सबमिट करते हो और आप उस असाइनमेंट में सही से अगर आप पास होते हो तो आप अपनी स्टडी कंप्लीट करोगे। अगर आप किसी भी असाइनमेंट को मिस करते हो सो ये आपको फेल कर देते हैं।
सो, अगर आप स्टडी वीज़ा पे इधर आ रहे हैं सो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, अपनी स्टडी पे फोकस करना पड़ेगा। ये नहीं कि आप जॉब पे फोकस करें, आपको सबसे पहले अपनी स्टडी पे फोकस करना पड़ेगा, सक्सेसफुली कंप्लीट करके अपनी डिग्री को, देन आफ्टर आप अपनी जॉब स्टार्ट कर सकते हैं। बट फर्स्टली आपको अपनी स्टडी पे ध्यान रखना पड़ेगा, बिकॉज़ अगर आप स्टडी को बीच में लेफ़्ट करते हैं सो आपके लिए फिर वो फ्यूचर में प्रॉब्लम हो सकती है। और अपने जो आपके अटेंडेंस है, अटेंडेंस का आप ध्यान रखते नहीं, आप अपना जाके जो आपका आई कार्ड मिला हुआ है उसको टैप करते नहीं। टैप करने से मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ में यही सिस्टम होता है कि आप आई कार्ड ले जाएँ, उसको टैप करें और फिर आपकी अटेंडेंस हो जाती है। या अगर आप ऑनलाइन क्लास लगा रहे हैं सो आपको जो जो भी लिंक है या जिस जो भी आपका ऐप है उस ऐप पे जाके अपनी आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करते हैं सो आपकी अटेंडेंस हो जाती है जब आप उस लेक्चर को अटेंड करते हैं। सो असाइनमेंट्स आपको जितना भी दिया जाएगा, असाइनमेंट्स की लिमिट होती है, आपको टू थाउजेंड वर्ड का मिलता है, थ्री थाउजेंड वर्ड का मिलता है, फोर थाउजेंड वर्ड का मिलता है, फाइव थाउजेंड वर्ड का मिलता है। वो अलग अलग आपको जो भी मिलेगा आप उसको उस हिसाब से आपको उतने ही वर्ड में उसको प्रेजेंट करना पड़ेगा। और यहाँ पे एक और सिस्टम है, आप गूगल से सारी इन्फॉर्मेशन नहीं उठा सकते कि आपने गूगल पे सर्च किया किसी टॉपिक के ऊपर और आपने वहाँ से एज इट इज़ ऐसे ही लिख के आगे प्रोफेसर को सेंड कर दिया। ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको बिल्कुल फेल कर देंगे अगर आप ऐसे एज इट इज़ गूगल से उठा के और आगे आप सेंड कर रहे हैं। सो इन चीज़ों को थोड़ा सा इंटरनेशनल स्टूडेंट ध्यान रखें, ये टिप्स हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ because I successfully completed my master degree from G C U London और मैं उसके बारे में आपके साथ जो भी एक्सपीरियंस है, जो भी मुझे नॉलेज है, मैं उसके वो उस हिसाब से आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आप जो स्टडी करने आ रहे हैं सो आपको प्रॉब्लम ना हो। आपके साथ हर एक आपको टिप्स बता रहा हूँ कि असाइनमेंट्स आपको कैसे सबमिट करने हैं, आपको प्रेजेंटेशन कैसे देनी है। डोंट हेजिटेट, आप, आप बिल्कुल हेजिटेट ना हो। अगर आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं क्लास के सामने तो बिल्कुल भी हेजिटेट ना करें। फुल ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ आप कोई भी जो आपका टॉपिक मिला हुआ है फुल ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ आप उस टॉपिक को प्रेजेंट करें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेट करें। और उसके बाद आपके अगर ग्रुप प्रेजेंटेशन है उसमें भी कोई इतना बड़ा मसला नहीं है क्योंकि आपका ग्रुप के साथ आप प्रेजेंट करेंगे। इंडिविजुअल में थोड़ा आपको हो सकता है, बट अगर आपने इंडिया में भी प्रेजेंट की है सो आप कर सकते हो और आपकी इंग्लिश कम्युनिकेशन अच्छी है तो आपके लिए वेल एंड गुड है। और असाइनमेंट्स को आपको अच्छे तरीके से पहले पढ़ना है, समझना है। आप हेल्प ले सकते हैं अपने प्रोफेसर की, उससे उसके साथ बैठ के आप डिस्कस कर सकते हैं और उसके बाद आप उसके ऊपर रिसर्च करके फिर आप उसको ब्रीफली एक्सप्लेन करके आप उसको सबमिट कर सकते हैं। लेकिन सारा सिस्टम बिल्कुल ऑनलाइन होता है, ये नहीं होता है कि कुछ थ्योरेटिकली करना होता है। आपके लिए अगर आप स्टडी वीज़ा पे आ रहे हैं तो आपके लिए लैपटॉप इम्पोर्टेंट है, आपके पास लैपटॉप होना चाहिए। या तो आप इंडिया से लेके आएँ या फिर आप यहाँ पे आके बाई कर लें। यहाँ पे भी बाई कर सकते हैं, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है लैपटॉप, आप यहाँ पे बाई कर सकते हैं। यहाँ बाई कर ले, अगर आपके पास इंडिया में पड़ा हुआ है तो आप इंडिया से लेके आ सकते हैं। But laptop is must be required, वो बहुत नेसेसरी है। उसके बिना आप यहाँ पे आपका फ़ोन से कुछ भी नहीं होगा, लैपटॉप आपको ज़रूर चाहिए होगा क्योंकि आपकी क्लासेस अगर ऑनलाइन होंगी सो आपको असाइनमेंट्स बनाने पड़ेंगे, पीपीटी बनानी पड़ेगी, पीडीएफ, सारा सिस्टम आपका लैपटॉप से होगा, आप फ़ोन से कुछ भी नहीं होता।
और भी अगर आपको कुछ नॉलेज चाहिए जी सी London के रिगार्डिंग सो मेरी प्रीवियस वीडियोस पड़ी हुई हैं जी सी London पे cash letter offer offer letter campus का टूर भी मैंने किया हुआ है कैंपस की भी वीडियो पड़ी हुई है, वो भी जाके आप चेक कर सकते हैं। आपको अकोमोडेशन की कोई प्रॉब्लम ना हो, वो भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, वो भी आप जाके चेक कर सकते हैं। कोई भी किसी भी रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो जाके चेक कर सकते हैं। sam choudhary vlogs के नाम से चैनल है, आप उस पर जाके चेक कर सकते हैं, सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, इन्फॉर्मेटिव वीडियो पड़ी हुई हैं। इवन यूके के अंदर अगर आपको कुछ आपके बीआरपी में प्रॉब्लम है तब भी उसके अंदर वीडियोस पड़ी हुई हैं। बैंक अकाउंट अगर आपको ओपन कराना है उसके रिगार्डिंग भी वीडियो पड़ी हुई है। किसी भी रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मेरी प्रीवियस वीडियो जाके चेक करते हैं। इस वीडियो हो जाएगी बहुत ज़्यादा लंबी, सो करते हैं अभी वीडियो का एंड। अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Bye bye, love you and take care.